बिहार में विधानसभा चुनाव 2025 में होना है, लेकिन एजेंडा सेट हो रहा है। शुरुआत tejashwi Yadav ने की है। उन्होंने बिजली बिल माफ करने यानी 200 यूनिट free bijli देने का ऐलान कर दिया है। कहा सरकार बनेगी तो हर घर को 200 यूनिट free bijli दी जाएगी। इसका ऐलान tejashwi Yadav की ओर से किया गया है, लेकिन सरकार कह रही है कि हम 15,000 करोड़ की सब्सिडी पहले से दे रहे हैं और अगर free bijli दी गई तो 10,000 सरकार पर कर्ज और बढ़ेगा, यानी 10,000 का बोझ सरकार पर और बढ़ेगा, यानी 25,000 करोड़ रुपए खर्च करने पड़ेंगे। tejashwi Yadav ने कह दिया है कि जो भी खर्च करना पड़े खर्च करेंगे और हम सत्ता में आए तो free bijli देंगे। free bijli ही नहीं देंगे, हम वृद्धों की पेंशन यानी वृद्धावस्था पेंशन जो 400 रुपए सरकार देती है उसको बढ़ाकर 1500 करेंगे। और जो बिहार में जातिगत गणना हुई थी उसके आधार पर जो आरक्षण पैंसठ फीसदी किया गया था हम फिर से उसको लागू करेंगे। यानी tejashwi Yadav एग्रेसिवली बिहार के लिए एजेंडा सेट कर रहे हैं और इस एजेंडे में साफ तौर पे है कि बिहार में तमाम वो बातें करना है जो आरजेडी चाहती है, आरजेडी पार्टी चाहती है। भले ही जो सामने एनडीए है यानी Nitish Kumar के नेतृत्व में जो मोर्चा है वो कई तरह के सवाल उठा रहा है नेता प्रतिपक्ष पर, लेकिन नेता प्रतिपक्ष कह रहे हैं कि हमने जो कहा है वो करेंगे, भले ही हमको कुछ करना पड़े। tejashwi Yadav मुख्यमंत्री Nitish Kumar पर भी सवाल उठा रहे हैं, उनकी यात्रा पर भी सवाल उठा रहे हैं और कह रहे हैं 2 अरब से ज्यादा रुपए इस यात्रा पर खर्च होंगे। तेजस्वी के पिता यानी लालू प्रसाद यादव ने तो सीधा-सीधा यात्रा को लेकर बड़ा सवाल कर दिया और बड़ा हमला कर दिया कि तेज Nitish Kumar यात्रा नहीं करने जा रहे हैं, आंख सेकने जा रहे हैं। यानी साफ तौर पे है एक चिरपत अंदाज में लालू प्रसाद यादव ने जिस तरह से Nitish Kumar पर हमला बोला है, Nitish Kumar को निशाने पर लिया है, वहीं tejashwi Yadav ये कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री तो होश में ही नहीं रहते, यानी उन, उन्होंने अपना होश खो दिया है। तो ये चीजें चल रही हैं बिहार में। लेकिन इसके साथ ही जो दिल्ली से पॉलिटिक्स शुरू हुई थी, Delhi via Chhattisgarh via Punjab via Haryana via Maharashtra via Jharkhand, अब वो पॉलिटिक्स जो है बिहार में भी आ गई है, यानी कि फ्री देना है, फ्री लेना है, फ्री करना है। तो अब ऐसी ऐसी बात हो सकती है कि आने वाले दिन में जिस तरह से महिला संवाद यात्रा पर मुख्यमंत्री Nitish Kumar निकल रहे हैं, उसके बाद कुछ ऐलान एनडीए की ओर से भी किया जाए, क्योंकि बीजेपी जहां जहां रही है उसने भी एजेंडा सेट किया है, उसने भी जो फ्री का एक तरह से कहें कि फ्री की जो रेवड़ी बांटी जा रही, मुफ्त की रेवड़ी बांट बांटने का काम शुरू किया है। और जिस तरह से कांग्रेस गारंटियां दे रही हैं, वैसे ही बीजेपी की ओर से मोदी की गारंटी के नाम से तमाम योजनाएं लागू की जा रही हैं। तो ये कह सकते हैं कि बिहार का घमासान भले ही चुनावों में अभी एक साल का समय बाकी है, लेकिन शुरू हो गया है। शुरुआत tejashwi Yadav ने की है और वो लगातार अपने एजेंडे को आगे बढ़ा रहे हैं। यानी आने वाले समय में जो हो सकता है कुछ और ऐलान, कुछ और बातें उनकी ओर से की जाएं और ये बताया जाए कि किस तरह से वो राज्य में यानी बिहार में अन्य योजनाएं जैसे कि महिलाओं सम्मान निधि जिसकी बात होती रही है, जो अन्य राज्यों में एक तरह से कहा जीत की गारंटी बनी, और जिस तरह से मुख्यमंत्री Nitish Kumar महिला सम्मान यात्रा पर निकल रहे हैं, तो हो सकता है महिलाओं के लिए सम्मान निधि की भी घोषणा हो सकती है बिहार में। और आरक्षण का मुद्दा तो चल ही रहा है, संविधान बचाओ तो इंडिया गठबंधन का नारा ही है, लेकिन इन सब के बीच में एक तरह से कहा जाए कि दबाव की पॉलिटिक्स वो भी गठबंधनों के अंदर शुरू हो गई है कि कौन कितनी सीटों पर लड़ेगा, कौन ज्यादा से ज्यादा दबाव बना सके। ये एनडीए और यूपीए यानी कि महागठबंधन दोनों में है। और बिहार चूंकि लगातार एजेंडा सेट करता रहा है, इस मामले में भले ही पिछड़ा रहा है कि बिजली का बिल वहां ज्यादा पड़ता है, लेकिन अब इसकी शुरुआत हो चुकी है और ये माना जा रहा है कि 2025 आते आते हो सकता है कि ये जो सरकार है यही बिजली बिल माफ कर दे, क्योंकि अभी तक ये सूचना आ रही थी जिस तरह से आरजेडी की ओर से स्मार्ट मीटर को लेकर आंदोलन किया गया, उसमें बिजली बिल कम करने की बात सामने आ रही है। और जब tejashwi Yadav ने बिजली बिल फ्री करने यानी 200 यूनिट free bijli देने का ऐलान कर दिया है, तो ऐसे में सरकार भी कोई कदम ले सकती है। हो सकता है कि आने वाले दिनों में ये कदम देखने को मिले, लेकिन शुरुआत राजद की ओर से की गई है, शुरुआत महागठबंधन की ओर से की गई है, शुरुआत नेता प्रतिपक्ष की ओर से की गई है, शुरुआत लालू के लाल की ओर से की गई है और पूर्व डिप्टी सीएम tejashwi Yadav की ओर से की गई है, जो कहते हैं कि हमने राज्य में रोजगार।